KASAM KHAI MULLAH NE। मुल्ला नसरुद्दीन हालांकि उन लोगों से काफी दूर आ चुका था, मगर अभी भी उसकी आंखों के सामने और किसी सूदखोर के सताए उन गरीब लोगों के चेहरे थिरक रहे थे। उस बीमार बच्चे के सूखे गाल व होठ तथा हड्डियों के ढांचे जैसा शरीर पुर्जा पुर्जा होकर उसकी आंखों के सामने आ रहा था। उसके सामने घर से निकाल दिए गए उस बूढ़े का चेहरा थिरकने लगता था और फिर बारी बारी से उन सभी के चेहरे उसकी आंखों के सामने आकर एक दूसरे में गड़बड़ होते रहे। फिर ऐसा हुआ कि एकाएक मुल्ला नसरुद्दीन का चेहरा क्रोध से तमतमाने लगा। वो अधिक देर तक गधे की पीठ पर बैठा न रह सका। कूदकर वो नीचे उतरा और गधे की लगाम पकड़कर उसके साथ साथ चलने लगा। उसकी चमकदार आंखें नफरत और क्रोध से सुलगने लगी। उसने गुस्से से रास्ते में पड़े एक पत्थर पर जबरदस्त ठोकर मारी, मानो वो पत्थर न होकर गरीबों के सताने वाला अनजान सूदखोर हो, जिसे मुल्ला नसरुद्दीन ने नफरत से ठोकर मारी हो। फिर रास्ते में आने वाले हर पत्थर को वो ठोकरों से उड़ाने लगा और साथ ही साथ कहता जा रहा था, ठहर सूदखोरों के सरदार, ठहर, मैं देखूंगा तुझे। एक न एक दिन तेरी मेरी मुलाकात जरूर होगी और उस दिन तेरी शामत आ जाएगी। और तू फिर एक बड़े पत्थर पर उसने इतने जोर की ठोकर मारी कि वो लुढ़कता हुआ गंदे पानी के गड्ढे में जा गिरा। नालायक अमीर, शैतान अमीर, अब तू भी कांपेगा, थर्राएगा, क्योंकि मैं बुखारा आ पहुंचा हूं। मक्कार और शैतान जो को तुमने आवाम का बड़ा खून चूसा है। लालची और घिनौने लकड़भग्गो, आवाम पर जितने सितम तुमने ढाए थे ढा लिए, मगर अब ये सब नहीं चलेगा। उसने फिर एक पत्थर पर ठोकर मारी और क्रोध से बोला, तू सूदखोर जाफर, हमारी हालांकि आमने सामने अभी मुलाकात नहीं हुई है, मगर जल्दी ही होगी। मैं तुझसे आवाम पर किए गए एक एक जुल्म सितम का बदला लूंगा। मैं कसम खाता हूं, बदला लूंगा। कहकर उसने फिर एक पत्थर पर ठोकर मारी।